दोस्तों, सबसे पहले सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल दबाएं और सबसे पहले वाली ऑप्शन ऑल करें, जिससे हमारी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन मिल जाएगी।
जय श्री राम भक्तों। दोस्तों, जो हमने वीडियो में प्रश्न पूछा था कि भगवान श्री रामचंद्र जी के चरणों के स्पर्श से जो शिला औरत में परिवर्तित हुई उनका क्या नाम था, तो उसका उत्तर है देवी अहिल्या। चलिए आज की कथा श्रवण करें। आज की कथा है बकरे और बकरी की चतुराई और एक काला विषैला सांप। आइए कथा श्रवण करें। बहुत समय पहले की बात है, एक वन में एक बकरा और एक बकरी रहती थी। उस बकरी के सात बच्चे थे। एक दिन बकरी बाहर से घास चरकर आई तो वह जोर से चिल्लाई, अरे मेरे बच्चे, मेरा एक बच्चा यहाँ नहीं है। सुबह जब मैं गई थी तो यहाँ सात बच्चे थे, अब केवल छह ही बच्चे हैं, कहाँ गया मेरा एक बच्चा? वह अपने बकरे को ढूंढने के लिए अपने घर से बाहर निकली, पर उसको इस बात का जरा सा भी अंदाजा नहीं था कि अगर वह वहां से गई तो उसके और भी बच्चों को चोरी किया जा सकता है। घर से दूर चोर अपनी छिपी हुई जगह से फिर से बकरी के जाने का इंतजार कर रहा था। सो जैसे ही बकरी ने फिर से अपना घर छोड़ा तो एक काला विषैला सांप धीरे से रेंग कर बकरी के घर के पास आया। बच्चों की तरफ देखा और तुरंत ही एक बच्चा निगल लिया। काला सांप अपने मन में मुस्कुराया कि उसकी यह तरकीब कितनी सादी सी है और कितना अच्छा काम कर रही है। उसने दूसरा बच्चा भी निगल लिया। मैं दूसरे बच्चे के लिए फिर आऊंगा ओ बकरी, और हिस की आवाज के साथ वहां से खिसक गया। दूसरा स्वादिष्ट खाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, ऐसा बोलता हुआ सांप अपने बिल में चला गया। इस बीच परेशान बकरी बकरे को लेकर अपने घर पर आ गई। वह बकरे से बोली, सुनो जी, कोई मेरे बच्चे क्यों चुराना चाहेगा? बकरा बोला, क्या तुम्हें विश्वास है कि तुमने अपने बच्चे ठीक से गिने थे? ऐसा भी तो हो सकता है कि तुमको ऐसा लगा हो कि तुमने छह बच्चे ही देखे। बकरी का चेहरा देखकर बकरे को लगा कि उसको बकरी से ऐसा सवाल नहीं पूछना चाहिए था। बकरी ने बकरे की तरफ घूर कर देखा और बोली, तुम जानते हो कि मुझे गिनना आता है और तुम अपने आप ही देख लो कि घर में कितने बच्चे हैं। सो बकरे ने बकरे के बच्चों को जोर जोर से गिनना शुरू किया, एक, दो, तीन। फिर वह रुक गया और उसने जोर जोर से गिनना बंद कर दिया। तो बकरी ने पूछा, क्यों, क्या हुआ? क्या तुम अपनी गलती मानने से डरते हो? बकरा बोला, नहीं, ऐसा नहीं है, पर यहाँ कुछ गड़बड़ जरूर है, क्योंकि यहाँ तो केवल पांच ही बच्चे हैं, जबकि तुम कह रही थी कि यहाँ छह बच्चे हैं। बकरी चिल्लाई, क्या, कहाँ गए मेरे बच्चे?
यह क्या हो रहा है? मेरे दो बच्चे कहाँ गए? मेरे साथ ऐसा कौन कर रहा है और क्यों कर रहा है? अगले कुछ दिन बकरी के लिए बहुत ही बुरे निकले, क्योंकि वह हमेशा ही अपने बचे हुए बच्चों की चिंता करती रहती थी। वह बहुत कोशिश करती कि वह हमेशा अपने बच्चों के साथ ही रहे, पर हमेशा तो ऐसा नहीं हो सकता था। कभी उसको खाना खाने के लिए और कभी खाना लाने के लिए बाहर जाना पड़ता था। वह किसी भी काम से अपने बच्चों को छोड़कर जाती तो उसके दूसरे बच्चों के साथ भी वही होता जो पहले हुआ था। उसको एक या दो बच्चे अपने घर से गायब मिलते। बकरी चिल्लाई, लगता है कोई मुझे बराबर देख रहा है, क्योंकि जो भी मेरे बच्चे चुरा रहा है उसको यह पता है कि मैं किस समय कहाँ हूँ। अब तो मेरे केवल तीन बच्चे ही बचे हैं। बकरे ने उसे तसल्ली देते हुए कहा, हालांकि मैं यह बात साबित नहीं कर सकता, पर मुझे पूरा भरोसा है कि तुम्हारे बच्चे जरूर काला विषैला और बड़ा सांप चुरा रहा है। वह धीरज से तुमको देखता रहता है और तुम जब वहां नहीं होती हो वह उनको खा लेता है। और यह सब बात तो हम जानते हैं कि उसको हमारे बच्चे खाना कितना अच्छा लगता है। यह विचार आते ही काला विषैला सांप उसके बच्चे खा रहा है। बकरी कांप उठी। उसने इस बात की कई kahaniyan सुन रखी थी कि सांप किस तरह उसके बच्चे निगल जाता है और फिर अपनी लंबी गर्दन के नीचे ले जाकर कैसे उनको कुचल देता है। उसको लगा शायद बकरा ठीक कह रहा है। यह सोचते हुए कि वह काफी देर से बकरे से बात कर रही थी, बकरी बोली, मुझे अब जल्दी ही घर वापस जाना चाहिए, मुझे अपने बच्चे भी देखने हैं। कहकर वह अपने बच्चों के पास भागी, पर अब तक तो देर हो चुकी थी। उसके दो बच्चे और गायब हो चुके थे। वह वहीं से चिल्लाई, ओ बकरे, यहाँ आओ और जरा देखो तो मेरे दो बच्चे और गायब हो गए हैं और बस अब केवल एक ही बच्चा बच गया है। बकरा बेचारा भागता हुआ आया और बोला, ऐसा लगता है कि वह काला विषैला सांप तुम्हारा यह आखिरी बच्चा कल खा जाएगा और जब तक हम उसको पकड़ेंगे नहीं, यह भी मुमकिन है कि वह हर बार तुम्हारे बच्चों के साथ यही करता रहेगा। हमको उसको बच्चे खाने पर रोक लगानी चाहिए। यह तो तुम ठीक कहते हो, पर हम करें क्या? हम उस काले सांप को रोके कैसे? बकरी बोली। बकरा बकरी के कान में फुसफुसाया, मेरे दिमाग में एक तरकीब आई है। अगर हमारी वह तरकीब काम कर गई तो शायद उसको उस काले सांप से ज्यादा दिनों तक डरने की जरूरत नहीं रहेगी। अगली सुबह उसकी उस तरकीब के अनुसार बकरी अपने बच्चे की देखभाल करती रही, जैसे कि कुछ हुआ ही ना हो, और दूर से काले सांप को भी पता नहीं चला कि उसके लिए एक भयंकर जाल बिछाया गया है। कुछ देर बाद बकरी अपने बच्चे को वहां छोड़कर बाहर चली गई। सांप मौका देखकर अपनी छिपी हुई जगह से निकला और तुरंत ही उसने बकरी का आखिरी बच्चा निगल लिया। वह उसके गले से नीचे बड़ी आसानी से उतर तो गया, पर जब उसने उसको तोड़ने की कोशिश की तो टूटा ही नहीं, बल्कि उसके गले में फंस गया, जिससे वह सांस नहीं ले सका। वह सांप बहुत ऐंठा, बहुत इधर उधर उल्टा पलटा ताकि उस बच्चे को बाहर निकाल सके या कुचल सके और वह सांस ले सके।
पर वह कुछ भी नहीं कर सका। थोड़ी ही देर में बकरी बकरे के साथ वापस लौट आई। सांप की और बच्चे की लड़ाई खत्म हो चुकी थी। वह मर चुका था। अब कोई उस बकरी के बच्चे नहीं चुराएगा। बकरा बोला, शायद वह यह बिना जाने ही मर गया कि वह यह बच्चा क्यों नहीं खा सका। बकरी हंसी और बोली, कैसे जानता, यह बच्चा तो खाल में लिपटा हुआ एक लकड़ी का बच्चा था। सो दोस्तों, बकरी और बकरे ने चालाकी से अपने बच्चों की मौत का बदला उस काले विषैले सांप से ले लिया। दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी? अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारे कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।